Hello dear students, sales and advertising management की क्लास में आज का हमारा टॉपिक है सेल्स कोटा, जिसमें कई एस्पेक्ट्स जैसे nature of sales quota, objective and importance, types, methods, principles and problems of sales quota included हैं, जिसमें से आज हम conceptual part of sales quota को डिस्कस करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. सबसे पहले जानते हैं कि सेल्स कोटा कहते किसे हैं। Sales quotas are sales assignments और गोल्स, यानी विक्रय कोटा विक्रय कार्य आवंटन या विक्रय लक्ष्यों को कहते हैं। Still Cundiff and Govani defines quotas are quantitative objectives assigned to sales personnel and other units of the selling organization, यानी कोटा परिमाणात्मक रूप से अभिव्यक्त लक्ष्य है जिसकी सुपुर्दगी किसी विशिष्ट विपणन इकाई जैसे विक्रेता या प्रदेश को की जाती है। As conclusion, it can be said that sales quotas are quantitative goals assigned to sales force in a given territory during a period of time. यानी विक्रय कोटा एक परिमाणात्मक विक्रय लक्ष्य है जो विक्रयकर्ताओं को निश्चित विक्रय प्रदेश व निश्चित समय के लिए सौंपे जाते हैं। इस तरह यह स्पष्ट है कि विक्रय कोटा वह विक्रय लक्ष्य होता है जो किसी विक्रेता को एक निश्चित समयावधि में प्राप्त करना होता है। यानी ये सेल्स टारगेट होते हैं जो कि एक पर्टिकुलर सेल्स टेरिटरी में और पर्टिकुलर टाइम के लिए विक्रेताओं को दिए जाते हैं कि एक सर्टेन पीरियड में उनको यह सेल्स टारगेट पूरा करना है। अब बात करते हैं what are the characteristics of sales quotas. Number one is quantitative objective, कि जो सेल्स कोटा होता है ये एक मात्रात्मक या परिमाणात्मक लक्ष्य होता है, यानी जिसको कि मापा जा सकता है। And the second is quotas have time dimensions, कि कोटा का एक टाइम डायमेंशन होता है, यानी वे एक निश्चित अवधि से संबंध रखते हैं। तीसरा है assigned to salesman, middleman और अ ब्रांच, कि जो कोटा होते हैं वो विक्रेताओं को सौंपे जा सकते हैं या मिडलमैन को सौंपे जाते हैं या फिर ब्रांच को सौंपे जा सकते हैं या किसी शाखा के लिए यह निर्धारित किए जाते हैं। अब बात कर रहे हैं quantitative measures of the effectiveness of sales people, यानी कि विक्रय कोटा विक्रय निष्पादन के मूल्यांकन के लिए स्टैंडर्ड्स के रूप में होते हैं। वे विक्रय की मात्रा का एक डिजायर्ड परफॉर्मेंस लेवल को दिखाते हैं या दर्शाते हैं। अब बात कर रहे हैं कि इसकी नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, जो कि है managerial tool of direction and control of sales activities, यानी विक्रय कोटा विक्रय क्रियाओं के निर्देशन और नियंत्रण के प्रबंधकीय उपकरण है।
यानी विक्रय कोटा वह एक टूल होता है या वह माध्यम होता है जिसके माध्यम से विक्रय प्रबंधक विक्रय कार्यों का निर्देशन कर सकता है और उनका नियंत्रण करता है। And the next is sales quotas are determined on the basis of sales forecasting, sales potential, estimates of cost and other market studies. यानी विक्रय कोटा का निर्धारण विक्रय पूर्वानुमान, विक्रय संभाव्य लागत अनुमान व अन्य बाजार अध्ययनों के आधार पर किया जाता है। यानी कि जो सेल्स कोटा होता है उसका एक ग्राउंड होता है, वह काल्पनिक नहीं होता है, वो एक पर्टिकुलर या प्रॉपर फोरकास्ट पर बेस्ड होता है और सेल्स पोटेंशियल पर बेस्ड होता है। इसी के साथ साथ मार्केट स्टडी भी इसमें की जाती है, उसके आधार पर ही सेल्स कोटा का डिटर्मिनेशन किया जाता है। अब बात कर रहे हैं नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स की, जो कि है the success of sales quotas system will depend on accuracy of data and information. कि एक विक्रय कोटा की सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि क्या उसका निर्धारण सही सूचनाओं और समंकों के आधार पर किया गया है या नहीं। तो इसकी सफलता सूचनाओं की सत्यता पर निर्भर करती है। And the next is quotas are also determined for higher organisation level, यानी कि जो विक्रय कोटा होते हैं इसका निर्धारण उच्च संगठनात्मक स्तरों पर भी किया जाता है और उच्च संगठनात्मक स्तरों पर विक्रय प्रदेशों और अन्य विपणन इकाइयों के लिए निर्धारित करने के बाद में इनको फर्दर डिवाइड किया जाता है, जिससे कि उसको अचीव किया जा सके। फर्दर डिवाइड करके विक्रय जिलों या पर्सनल सेलिंग एम्प्लॉयज़ को ये हैंडओवर किए जाते हैं। तो इस तरीके से कह सकते हैं कि जो कोटाज होते हैं उसका डिटर्मिनेशन हायर ऑर्गेनाइजेशनल लेवल्स पे भी होता है और फर्दर वो डिवाइड किए जाते हैं। अब बात कर रहे हैं determination of sales quotas are required for quantitative decision making capability and administrative skill, कि विक्रय कोटा के निर्धारण के लिए उच्च निर्णय क्षमता और प्रशासनिक कौशल की आवश्यकता होती है। इसके लिए पूर्ण बाजार ज्ञान होना भी आवश्यक होता है। यानी विक्रय कोटा निर्धारण करने के लिए प्रबंधकों में निर्णय क्षमता का होना ज़रूरी है। अगर उनकी निर्णय क्षमता अच्छी है, वो निर्णय करने में कुशल हैं, तो सेल्स कोटाज भी वो प्रॉपरली डिसाइड कर सकते हैं, जिससे कि एक संस्था अपने विक्रय लक्ष्यों को आसानी से प्राप्त कर सकती है। अब बात कर रहे हैं there are various types of sales quotas की जो सेल्स कोटा होते हैं वह कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि इनको रुपयों में डिसाइड किया जा सकता है कि इतने रुपए का सेल्स टारगेट है, या फिर प्रोडक्ट यूनिट्स के नंबर में डिसाइड किया जा सकता है कि इतनी नंबर ऑफ यूनिट बिक जानी चाहिए, या फिर इनको विक्रय के अन्य कार्यों के रूप में भी डिसाइड किया जा सकता है, विक्रय खर्चों के बजट के रूप में भी डिसाइड किया जा सकता है। तो इस तरीके से कई प्रकार के सेल्स कोटास होते हैं। अब बात कर रहे हैं sales quotas are sales goals कि जो सेल्स कोटा होते हैं एक्चुअली ये सेल्स टारगेट होते हैं, सेल्स गोल्स होते हैं, जिनको कि एक सर्टन पीरियड में सर्टन टेरिटरी में सर्टन सेल्स पीपल के द्वारा इनको अचीव किया जाता है। अब बात कर रहे हैं part of total sales forecast की जो सेल्स कोटा होता है एक्चुअली यह है पूरे विक्रय पूर्वानुमान का एक हिस्सा होता है। इसको फर्दर टुकड़ों में बांट दिया जाता है और टुकड़ों में बांटकर अलग-अलग विक्रेता को यह सौंपा जाता है। So basically it is part of total sales forecast. And the next is it may be set in terms of value और in terms of unit of sales, कि इसको जो है मुद्रा में भी रखा जा सकता है या फिर उत्पाद की इकाइयों में भी इसको रखा जा सकता है। तो विक्रय कोटा मुद्रा या उत्पाद की इकाइयों में निर्धारित किया जा सकता है। Sales objectives of all organisations are not sales quotas, यानी कि जो sales objective of all organisations are not sales quotas की जितने भी विक्रय लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं उन सबको हम विक्रय कोटा नहीं कह सकते हैं। संपूर्ण संस्था के विक्रय लक्ष्य विक्रय कोटा नहीं होते हैं, विक्रय कोटा पर्टिकुलरली डिसाइड किया जाता है। तो संपूर्ण संस्था के विक्रय लक्ष्य विक्रय कोटा नहीं होते, विक्रय कोटा का प्रॉपरली डिटर्मिनेशन होता है और असाइनमेंट होता है। तो सारी संस्था का जो विक्रय लक्ष्य है वह विक्रय कोटा नहीं कहा जा सकता है। अब बात कर रहे हैं कि जो सेल्स कोटाज हैं उनको वो किस पर बेस्ड होते हैं। Sales quotas quota is based on sales forecast. ये बात पहले भी आ चुकी है कि जो सेल्स कोटा होता है वह जहाँ पे विक्रय संभावनाओं पर निर्भर करता है, बाजार अध्ययनों पर निर्भर करता है, वहीं पे वह विक्रय पूर्वानुमानों पर भी आधारित होता है। अगर विक्रय पूर्वानुमान नहीं लगाए गए हैं तो फिर सेल्स कोटा का निर्धारण करना संभव नहीं होता है। So it is based on sales forecast. And the next is sales quotas of all marketing units are equal to forecast of sales quota of firm, यानी कि सभी विपणन इकाइयों का कुल विक्रय कोटा संस्था के विक्रय पूर्वानुमान के बराबर होता है। कि जितना पूर्वानुमान किया गया है उसी को ही अलग सेल्स यूनिट्स में या मार्केट यूनिट्स में डिवाइड किया जाता है। So it is equal to sales forecast. Sales quotas of all marketing units are equal to forecast of sales quota of firm, कि संपूर्ण फर्म के लिए जो एस्टिमेट किया गया है, विक्रय पूर्वानुमान किया गया है, उसको सेल्स कोटाज में कन्वर्ट किया जाता है, सेल्स कोटा में डिवाइड किया जाता है। सारी विपणन इकाइयों का कुल विक्रय कोटा संस्था के विक्रय पूर्वानुमान के बराबर होता है। That's it. तो आज की क्लास में हमने पढ़ा कि सेल्स कोटा किसे कहते हैं और इसका क्या नेचर होता है। तो इस तरीके से यह क्लियर है कि जो सेल्स कोटा होता है वो एक क्वांटिटेटिव ऑब्जेक्टिव होता है जो कि सेल्स पीपल को अचीव करना होता है अपने पर्टिकुलर सेल्स टेरिटरी में और अपने सर्टन टाइम पीरियड में उनको उन, उस उद्देश्य को प्राप्त करना होता है। फर्दर ग्रेजुअली हम इसके दूसरे एस्पेक्ट्स की बात करेंगे, जैसे कि हम जानेंगे कि सेल्स कोटा के ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं और इसका इम्पोर्टेंस क्या होता है। इसके साथ हम इसके टाइप्स, मेथड्स और प्रिंसिपल्स और प्रॉब्लम्स को भी डिस्कस करेंगे। Till then take care, thank you so much.